नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Tecno Pova three versus Oppo A seventy six का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Pova three में छह पॉइंट आठ एक इंच जबकि छिहत्तर में छह पॉइंट चार सात इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Pova three से कम है। विड्थ की बात करें तो Pova three में तीन पॉइंट ज़ीरो नौ इंच जबकि छिहत्तर में दो पॉइंट नौ आठ इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Pova three से कम है। बात करें थिकनेस की तो Pova three में ज़ीरो पॉइंट तीन सात इंच जबकि छिहत्तर में ज़ीरो पॉइंट तीन तीन इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Pova three में दो सौ तीस ग्राम्स जबकि छिहत्तर में एक सौ नवासी ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Pova three में छह पॉइंट नौ इंचेस जबकि छिहत्तर में छह पॉइंट पाँच छह इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन Pova three में ten eighty by two thousand four hundred sixty और छिहत्तर में seven hundred twenty by sixteen twelve मिलता है। Screen to body ratio Pova three में तिरासी दशमलव चार तीन प्रतिशत जबकि छिहत्तर में तिरासी दशमलव चार आठ प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Pova three में तीन सौ नवासी पिक्सेल प्रति इंच जबकि छिहत्तर में दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Pova three में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और छिहत्तर की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Pova three में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। और छिहत्तर में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें छह डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले C P U, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। G P U की बात करें तो Pova three में Mali G fifty two M C two जबकि छिहत्तर में Adreno six hundred ten मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Pova three में MediaTek Helio G eighty eight और छिहत्तर में Qualcomm Snapdragon six hundred eighty मिलता है।
बात करें रैम की तो Pova थ्री में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट छह गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि छिहत्तर में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है जिसमें छह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Pova थ्री में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चौंसठ गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है, जबकि छिहत्तर में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है जिसमें एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Pova थ्री में अप टू पाँच सौ बारह गीगाबाइट्स जबकि छिहत्तर में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we eleven देखने को मिलती है। बैटरी Pova थ्री में सात हज़ार एम ए एच जबकि छिहत्तर में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Pova थ्री में तीन कलर्स जबकि छिहत्तर में दो कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Pova थ्री में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें कि चार गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ तेरह हज़ार तीन सौ नब्बे रुपीस, छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। और बात करें छिहत्तर की तो उसमें एक ही वेरिएंट मिलता है जो कि छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Tecno Pova थ्री में छः फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Oppo A seventy six की तो उसमें छः फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में Pova थ्री आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में छिहत्तर आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme nine Pro five G है, दूसरा Xiaomi Redmi ten A है, तीसरा Oppo A sixteen K है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y two eight T है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।